एशिया कप के टूनामेंट 2023 के मैचों को लेकर इस्थिती अब साफ हो गई है एशिया कप के मैच पाकिस्तान और श्रीलंका में खेले जाएंगे पाकिस्तान में टूनामेंट के सिर्फ 4 मैच होंगे बांकी के 9 मुकाबले श्रीलंका में खेले जाएंगे शुरुवाती ग्रुप स्टेज के चार मैच पाकिस्तान में होंगे इनमें एक ग्रुप से पाकिस्तान वर्सेज नेबाल का मैच और दूसरे ग्रुप से अफगानिस्तान वर्सेज बांगलादेश अफगानिस्तान vs श्रीलंका और बांगलादेश vs स्रीलंका मैच शामिल है याने पाकिस्तान ने भारत का एक वी मैच नहीं खेला जाएगा फाइनल का मुकाबला भी स्रीलंका में खेला जाना है ये टूनामेंट एक 30 अगस से शुरू होकर 17 सितंबर तक खेला जाएगा एशियन क्रिकट काउंसिल ने इसका एलान कर दिया है हलांकि टूनामेंट के मैच कौन से किस शहर में होंगे इसकी जानकारी अभी सामने नहीं आई है श्री लंका में गुरुप स्टेज से भारत वर्सेज पाकिस्तान और भारत वर्सेज नेपाल मैच खेले जाएंगे इसके बाद दोनों गुरुप से टॉप टू स्थान पर रहणे वाली टीमें सुपर फोर में पहुँचेंगे सूपर फोर के सभी मैच और फाइनल भी स्री लंका में खेला जाएगा आपको बता दें कि एश्या कप के मौजूदा सीजन की मेजबानी विवादों में रही है ACC ने इसके आयोजन का जिम्मा पाकिस्तान को दिया था लेकिन ACC प्रेजिडेंट और BCCI सचीव जैशा ने पाकिस्तान में भारती टीम को बेजने से साफ इंकार कर दिया ऐसे में पाकिस्तान में वर्ल्ड कप में टीम बेजने से इंकार कर दिया था हलंकि बाद में पाकिस्तान ने टूनामेंट को हाइब्रिट मॉडल पर कराने का प्रस्ताव भी दिया था। हाइब्रिट मॉडल के मताबिक भारत के मैच पाकिस्तान के लावा किसी और देश में करा दिये जाएं और टूनामेंट के बागी मैच पाकिस्तान में ही हो। वहीं अगर भारते टीम फारम ले पहुंचती है तो फाइनल मुकाबला भी पाकिस्तान से बाहर हो ये सुझाओ पाकिस्तान ने ACC को दिया था जिसके बाद अब ACC ने फाइनल किया है कि एशेक अपके सिर्फ चार मैच ही पाकिस्तान में खेले जाएंगे जबकि बाकी सभी किसे तान से बासे पाकिस्तान